आम आदमी पाटी के वरिष्ट नेता मरी सिसोदिया सुमार को अरविंद केजरिवाल के साथ मुलाकात करने जा रहे हैं केजरिवाल की ओर से सीएम पच छोडने की गोशना के एक दिन बाद से ये मुलाकात होने जा रही है केजरिवाल ने कहा कि वो तब तक मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे जब तक जनता इमानदारी का सर्टिफिकेट नहीं दे देती आमाद्बी पार्टी की राश सायूजक ने ये कहा और साफ कर दिया कि उनकी तरफ से अगली चुनाव जीत तक मुणी सी सोदिया भी पद ग्रेड नहीं करेंगे एक पार्टी पतादिकारी ने सोमवार को कहा किसे सोदिया और केजरिवाल की आज मुलाकात होगी केजरिवाल के फैसले के बाद दोनों नेताओं की पहली मुलाकात है बैठक में अगले मुख्यमंत्री को लेकर चर्चा की जा सकती है दोनों नेताओं की मुलाकात सिविल लाइन्स एरिया में सीएम के आधिकारिक आवास मूंगी आई आपको सुनाते हैं विशे में राहगव चंडारे क्या खा मुख्यमंत्री जी अगनी परीक्षा से गुजरने के लिए तैयार है और दिल्ली तै करेगी कि मुख्यमंत्री इमानदार है की नहीं है अर्विन गेजरिवाल जी ने 2020 में काम के नाम पर वोट मांगा था और कहा कि अगर मैंने काम किया है तो मुझे वोट देना मैंने काम नहीं किया तो मुझे वोट नहीं देना आज उन पे तौमते लगाए गई आरोप लगाए गया आज मुख्यमंत्री जी ने अपनी इमानदारी की परीक्षा अगनी परीक्षा देने का फैसला लिया है दिल्ली की जनता मुख्यमंत्री को इमानदार घोशित करेगी जाडू का बटन दबा कर और अब आने वाला में अमिताब बच्चन के हाथ पर लिखा था वैसे ही दिल्ली की जनता उसके ठीक उलेट अपने हाथ पर लिखेगी कि मेरा केजरिवाल इमामरार कसित शराब घोटाले में गिरफतारी के बाद महीने तक जेल में रहकर जमानत पर निकले केजरिवाल ने कहा कि वो विधायकों के साथ बैठक करेंगे उन्होंने कहा कि दो तिन दिन में विधायक दल की बैठक होगी और आम आदमी पार्टी से नए सीम का चुनाफ कर दिया जाएगा केजरिवाल की कहुशना के बाद इस बात की चर्चा छड़ गई है कि दिल्ली का नया मुख्यमंतरी कौन होगा आए आपको सुनाते हैं अर्विं केजरिवाल ने क्या खाओ दोस्तों दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं सीम की कुर्सी से स्टीफा देने जा रहा हूँ और मैं तब तक सीम की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे मैं जन्ता के बीच में जाऊंगा गली-गली में जाऊंगा घर-घर में जाऊंगा और जब तक जन्ता अपना फैसला ना सुना दे कि केजरी वाल इमानदार है तब तक मैं सी-म की कुर्सी के उपर नहीं बैठ हूँ आज से कुछ महीने बाद चुनावें अगर आपको लगता है केजरी वाल इमानदार है मेरे पक्ष में वोट दे देना केजरी वाल सरकार की मंदरी आतिशी और गोपल राय का नाम रेस में सबसे आगे बताया जा रहा है चर्चा इस बात की भी है कि केजरी वाल की पत्नी सुनीदा को भी जिम्मिदारी दी जा सकती है मंदरी कैलाज गैलोत के नाम पर भी विचार किया जा सकता है जो कि अभी तक विवादों से दूर रहे जाट नेता के सिर्थ ताश सरकर पार्टी हर्याणा में फायदे की कोशिश भी कर सकती है सूत्रों के मताबिक दौर नेता संभावे चैरों पर बारी बारी से चर्चा करेंगे और एक नाम तैक आजाएगा जिसे विधायक दल की बैटक में महर्द लगायके विधायकों के सामने रखा जाएगा ये भी खाल जा रहा है कि केजरीवाल कोई चौकाने वाला चैरा भी सामने ला सकते हैं संभाव है कि वो किसी दले चैरे पर भी दाउन लगा सकते हैं पहले राजकुमार आनंद के सीफे और फिर राजे इंदरपाल गौतम के पार्टी छोड़ने के बाद दलेतों के भी संदेश देने की कोशिश की जा सकती है ऐसे इप्डेट्स करें देखते रहिए निउस गाल इंडिया